Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं। So what are they thinking right now आपके बारे में, आपके इस कनेक्शन के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो, हम देखेंगे कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, whataretheythinking, उनकी थॉट्स, करंट थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो, सबसे पहले हमारे पास है six of wands, king of pentacles, ten of wands, six of cups. So six six किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। Nine of cups, seven of cups, eight of wands and four of cups. So bottom of the deck पर we have King of Cups. Wow. So King of Cups मेरा फेवरेट कार्ड है। Soulmate energy with the six of cups, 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 बहुत सारे cups हैं। So बहुत ज़्यादा feelings हैं आपके पर्सन अपनी feelings में है। I feel कि ये बहुत रोमांटिक, uh, बहुत ड्रीमी एनर्जी है। आपके पर्सन को बड़ा ऐसे महसूस हो रहा है कि जैसे वो कोई जंग जीते हैं, <laughs> जैसे उन्हें फील हो रहा है कि वो कोई सुपर हीरो हैं। आ, बड़ी ही स्पेसिफिक रीडिंग है। उनको ऐसा फील हो रहा है कि जैसे उन्होंने कोई बहुत कुछ अचीव किया है ज़िंदगी में। मे बी लिटरली आपके पर्सन किसी काम, किसी चीज़ पर काम कर रहे थे और उन्हें बहुत ज़्यादा सक्सेस मिली है उसमें। मे बी उनकी प्रमोशन हुई है जहाँ पर वो जॉब कर रहे हैं। मे बी उन्होंने जॉब किसी और बेहतर जगह पे कर रहे हैं, या उन्होंने बिज़नेस स्टार्ट जो किया था या किया है उसमें उन्हें सक्सेस मिल रही है। सो वो बहुत खुश हैं। आपके पर्सन मुझे बहुत ज़्यादा ड्रीमी एनर्जी में नज़र आ रहे हैं, बड़ी खुशी की एनर्जी में नज़र आ रहे हैं। और अब वो आपके साथ भी अपने ताल्लुकात ठीक करना चाहते हैं अगर तो ठीक नहीं है, because with this, with this four of cups I feel के uh, अपने किसी काम की वजह से शायद उनका मूड आपके साथ ठीक नहीं था और अब वो चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं। With with this six of cups ये रीयूनियन का कार्ड भी होता है, ये मेमोरीज़ का कार्ड भी है। ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, इनके दिल में आपके लिए ट्रू जेन्युइन लव है, क्योंकि ये king of cups true genuine love का कार्ड है। मे बी वो बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव ना हो, बट वो एक्सप्रेस करना चाहते हैं। सो ये इंसान बहुत ड्रीमी, बहुत पैशनेट, लविंग एनर्जी में है, बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं अपने इमोशंस से। और आई ऑल्सो फील कि जैसे आपकी वजह से भी ये इंसान बहुत ज़्यादा खुश हैं, uh, चाहे इस वक्त आप लोगों के दरमियान जो भी सिचुएशन है, बट ये इंसान ये सोचते हैं कि ये बहुत लकी हैं, ये इंसान कोई सुपर हीरो हैं, ये कोई विक्ट्री है, इनके लिए बहुत बड़ी विक्ट्री है ये आपका दिल जीतना।
आपका प्यार जीतना उनके लिए it's a big deal. Maybe आप आसानी से किसी से प्यार करने वाले इंसान नहीं हैं, मे बी आप एक आ, आसान इंसान नहीं हैं और आप बहुत इजीली अपने दिल को ओपन नहीं करते। मे बी आपने अपने पर्सन को बड़ा टफ टाइम दिया एंड फाइनली आप उनके हो गए हैं और उनके लिए ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और उन्हें अब फील हो रहा है कि वाओ, यानी ये out of the world feeling है, बहुत ज़्यादा है, बहुत खुश हैं वो, विक्टोरियस महसूस हो रहा है उन्हें। बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक है आज की रीडिंग, सबके लिए नहीं होगी। सो आई फील कि ये इंसान इस वक्त बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी में है। ये इंसान मे बी अभी आ, इनका टेक्स्ट या इनकी कॉल आपको अभी आ जाएगी। ये इंसान बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोचते हैं, आपको मिस करते हैं, जो आपके साथ इन्होंने वक्त बिताया है, जो मेमोरीज़ बनाई हैं उन पर रिफ्लेक्ट करते हैं। They absolutely love you, they think you are very sweet, you are very kind, you are very loving, you are very loyal, you are trustworthy. सारी अच्छी चीज़ें आपके बारे में वो सोचते हैं और ये इंसान आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं। ये इंसान आपके साथ एक एक बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बनाना चाहते हैं, आपके साथ एक स्ट्रॉन्ग, एक फर्म फाउंडेशन बनाना चाहते हैं, आपके साथ अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना चाहते हैं। आप उनके लिए ड्रीम कम ट्रू हैं, आप उनकी विश फुलफिलमेंट हैं। जब वो आपके साथ होते हैं दे रियली फील कि वो कंप्लीट हो चुके हैं, उन्हें हर चीज़ उनके पास है, उन्होंने सब हासिल कर लिया है जो भी इंसान एक ख्वाहिश कर सकता है कि उसके पास ज़िंदगी में हो। जब वो आपके साथ होते हैं सो दे रियली फील कि वो कंप्लीट हो चुके हैं, दे आर होल. और बहुत ज़्यादा उनके लिए ये फीलिंग बहुत ज़्यादा खुशी की फीलिंग होती है। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.